हेलो स्टूटन्स हमारे यूट्यूब चैनल एक्सपिरेंस ट्यूटर में आपका स्वागत है आज हम तो डिसक्स करने वाले हैं क्लास 12 फिजिक्स इंपॉर्टन फिजिक्स नियुमेरिकल्स पार्ट वन यह टिटोरियल दोनों मीडियम के बच्चों के लिए हिंदी और इंग्लिश आज क्लास्स स्टार्ट करने से पहले आप लोगो से निवे दन है अगर आप हमारे यूट्यूप चैनल एक्सपिरेंस ट्यूटर को आप तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब इतन को प्ले करके सब्सक्राइब करने और बेल आइकन के notification कौन करने इससे आप हमारे कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगे और आपको automatic notification मिलता रहेगा जब भी कोई वीडियो हम अपने चैनल पर upload करेंगे हमारे वीडियो को जाय से share कीजिए like कीजिए और commit कीजिए चलिए आज का class start करते हैं चलिए आज का पहला प्रस्न first two protons in a molecule is separated by distance 3 x 10 to the power minus 10 meter find the electrostatic force exerted by one proton on the other एक अनुम में दो प्रोटोन त्री गुने तीन गुने दस 10 to the power minus 10 मेटर की दूरी पे से अलग स्थित है दोनों के बीच की दूरी कितना है 3 into 10 to the power minus 10 दोनों प्रोटोन के बीच लगने वाले इलेक्ट्रोस्टाटिक बल का मान बताएं ठीक है तो यह बड़ा असान सा क्वेश्चन है एलेक्ट्रोस्टाटिक से यह क्वेश्चन है तो मान लिजिए यह है एक प्रोटोन दूसरा प्रोटोन यह रहा ठीक है इनकी बीच की दूरी आपको दिया गया है कितना 3 into 10 to the power minus 10 मीटर यह दूरी आपके दिया गया है और इसका प्रोटोन का चार्ज कितना होता है 1.6 into 10 to the power minus 19 कोलम तो दोनों का ही चार्ज कितना Q is equal to इतना होता है दोनों में Q चार्ज है और Q कामान है 1.6 into 10 to the power minus 19 कोलम ठीक है मतलब कि यहां भी कितना है 1.6 into 10 to the power minus 19 कोलम अब कोलम की नियम की हिसाब से क्या होता है F electrostatic force में से electrostatic बल is equal to क्या होता है जब दो चार्ज कुछ दूरी पे हो और उनका दूरी ग्यात हो उनके बीच का दूरी ग्यात हो distance ग्यात हो तो electrostatic बल electrostatic force कितने के ब्रावर होता है 1 by 4 pi epsilon 0 epsilon 0 q1 q2 upon r square अब q1 q2 क्या है दोनों charge है और यहाँ पे q1 और यह q2 है इस हमारे case में यह दोनों ब्रावर है q1 और q2 ब्रावर है क्योंकि दोनों ही proton है अच्छा अब देखिए अब हमें लिखना यह है कि q1 is equal to q2 is equal to 1.6 into 10 to the power minus 19 कूलम ठीक है और r का मान दिया गया है 3 into 10 to the power minus 10 meter अब हमें यह दोनों मान इस फर्मला में बेठा देना है तो f is equal to कितना हो गया अच्छा इसका मान जो होता है इस चीज का मान होता है आपको याद रखना है यह 9 into 10 to the power 9 ठीक है इस चीज का मान होता है 9 into 10 to the power 9 यह लिक दिया इसके बदले में यह बेठा दिया इसका होता है 9 into 10 to the power 9 तो इसका मान हमने बेठा दिया इसका value बेठा दिया उसके बाद q1 और q2 का चुकि यहां बराबर है तो इसका क्या हो जाएगा square हो जाएगा और r का square तो distance का square इसका भी square कर दीजिए ठीक है तो अब पूरे का value आराम से निकल जाएगा सिर्फ आपको solve करना है solve कर लीजेगा इसे और इसका वैल्यू आएगा यह ठीक है और यह किस तरह का बल होगा यह रिपल्सिव तो इने में क्या कहेंगे से प्रतिकारक यह एक प्रतिकारक बल होगा ठीक है? यह होगया? यह है एनसर होगया ठीक है? चलिए नेक्स्कोषित किया और बढ़ते हैं चलिए यह होगया हमारा अब नेक्स्कोषिटिन 3 चार्जर्स 10 माइक्र होगल्म 5 µm and –5 µm are present in air at three corners A, B, C of a equilateral triangle of site 0.1 m. Find the resultant force experienced by charge placed at corner A. 3 µm, 10 µm, 5 µm, –5 µm. Sambahu tribusqe tInno kono A, B, C पे रखे गये है. Sambahu tribusqe vijioaun ki lembai 0.1 m. A पर लगने वाले परिणामिबल को ग्याद कीजिए. तो इसका मैं पहले figure draw कर लेता हूं. यह हमने figure draw कर लिया. यह एक एकविलेक्टर एबीसी एक एकविलेक्टर ट्रेंगल है संभाहुत्र बूज है जिनके भुजाओं की लंबाई में साइड लेंद्ध आफ तो फॉइंट वन मीटर है तो हमें क्या निकालना है हमें और तीनों पे 10 तस ओम दस मैक्रोकुलम पांच मैक्रोकुलम और माइनस पांच मैक्रोकुलम आब इस रखे गया है तो यहाँ पे लिख लिजिए यह है दस मैक्रोकुलम यहाँ पे पांच मैक्रोकुलम और यहाँ पे माइनस पांच मैक्रोकुलम आवेस रखे गए है ट्रेंगल का साइड पॉइंट वन मीटर का है ठेक है तो अब सवाल इस तर से जो जो दिये गए है उनका उनको लिख लेंगे जैसे QA का वैल्यू चार्ज आवेस A पे कितना आवेस है चार्ज कितना है वो लिख लेंगे वो है 10 माइक्रो कॉलम तो यहाँ पे 10 माइक्रो कॉलम लिख लिया QB पे कितना है उसे भी लिख लेंगे 5 माइक्रो कॉलम और QC पे कितना है QC का वैल्यू कितना है माइनस 5 माइक्रो कॉलम ठेक है अच्छा, micro is equal to क्या होता है पता है आपको micro is equal to 10 to the power minus 6 होता है टेक है 1 micro column is equal to 1 micro column is equal to is equal to यह micro column है is equal to 10 to the power minus 6 तो सब में 10 to the power minus 6 है तो अब और एक चीज दिया गया है since यह equilateral triangle है समाहुत्र पूज है इसलिए इनके sides जो है वो equal है, braver है कितना 1 point, 0.1 meter के, ठेक है अब जो AB वाला बल होगा AB कुन सा है यह देखिए, यह यह side, AB वाला जो बल होगा वो कितने के प्रावर होगा कुलम्स के नियम के हिसाब से 1 by 4 by epsilon 0 और और Q1 QA QB upon AB square ठेक है, कुलम्स के नियम के हिसाब से यह ठीक बैट रहा है तब इसको हम इसका मान याद कर लेते हैं 1 by 4 by epsilon 0 10 to the power minus 10 to the power 9 into 10 to the power 9 यह हो गया उसको बहुत QA QA कितना है 10 to the power minus 6 ठीक है यह हो गया QA का value QB की value है 5 microcolum तो 5 into 10 to the power minus 6 upon R की value के है 0.1 A B की value 0.1 0.1 का square अब इसको solve कीजिए इसको solve करने से क्या आजाएगा यह आजाएगा 45 newton यह कैसा बल होगा यह भी repulsive Save Hindi में क्या कहेंगे प्रतिकारक ठीक है प्रतिकारक बल होगा तो F A B हमने निकाल लिया अब F A C निकालना है चलिए F A C निकालते हैं F A C का value क्या हो जाएगा इसको साइट की और बढ़ा जिता है अब F A C हमें निकालना है F A C इसकल टू क्या हो जाएगा 1 by 4 by कुलम के नियम से एपसालम नॉट Q A Q C अपान A C स्क्वेर ठीक है एक्साम में आपको थोड़ा सा डीटेल में लिखना है कुलम के नियम के अनुसार एक्वराइशन पार्ट आपको तो कुलम से लाँ यह सब लिखना करेंगा टेक है मैं में जिस्ट जो सम है उसको मैं सल्ट कर रहा हूँ डेकोरेशन पार्ट आपलो कर लीजिएगा 10 to the power minus 6 नहीं यहां पे हो जाएगा 10 into 10 to the power minus 6 multiply by 5 into 10 to the power minus 6 upon 0.1 का स्क्वायर इसको भी सॉल्व कर लीजे तो इतना कितना हैगा 45 newton और ये भी कुन सा बल होगा परती कारक बल means repulsive ये भी repulsive force होगा परती कारक ठीक है ये भी ते पलसिप force अर्थात परती कारक बल होगा अब देखिए ये यहाँ पे गलती होगे ये परती कारक नहीं होगा क्यों ये attractive force होगा क्यों क्योंकि यहाँ देखिए ये इसी है न ये पलस है और ये माइनस है तो क्या हो जाएगा पलस और माइनस में attraction होगा ठीक है तो ये कैसा बल होगा attractive ये जाद्टिव और हिंदी में क्या कहेंगे सैकर्सक आ हुआ यहां कर सकोगा तो हमने यह दो निकाला लेकिन हमें निकालना क्या है हमें निकालना यह है कि है है को दोनों बल के परनामी बल हमें निकालना है तो परनामी बल निकालने के लिए यह अपर आज है एफ माली जी परिनामी बॉल है तो उसका फॉर्मुला क्या हो जाएगा एफ एफ एबी स्क्वेर प्लस एफ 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 स्क्वेर फ्लस टू एफ एबी मल्टिप्लाइ बैर गुने एफ एफ एज़ए लुग आएफ एफ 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 एंची कॉस 120 डिगरी 120 degree कहां से आया दोनों के बीच का एंगल दोनों के बीच का positive angle ठीक है FAB और FAC के बीच का positive angle वो 120 degree होगा वो कैसे होगा ठीक है ये good question है वो कैसे होगा यहां देखिए AB AB का बल इधर लग रहा है इधर लग रहा है ठीक है repulsive है AC का बल इधर लग रहा है और इधर लग रहा है attractive है तो हम इनका परिणामी बल किदर लगेगा ये इस angle कितने का है 60 degree का तो इससे बाहर वाला angle जो होगा वो कितने का होगा इसको जिदी हम बढ़ा बढ़ा देते हैं तो ये कितने का होगा 180 minus 60 तो 120 degree ठीक है और इनका परिणामी बल कुछ ऐसा लगेगा 180 के तो इन दुनों के बीच का एंगल जितना होगा positive direction में एंगल जितना होगा तो इनके इस का एंगल कैसे हम निकाले 180 minus 60 क्योंकि ये 60 था ठीक है तो ये हो गया आपका अब यहाँ पर इसकी value बिठा दीजे कितना है दोनों का मान हमारा 45 45 square plus 45 square plus 2 into 45 into 45 cos का मान मिठा दीजे 120 का value कितना होता है minus 0.45 ठीक है minus 0.5 minus half होता है ठीक है ये हो गया आपका value अब इसको solve कर लिजे से कितना हो जाएगा 45 और यहाँ पर minus 1 तो यह हो जाएगा 45 newton यह हो गया हमारा resultant force या परिदामी बल ठीक है और यह क्या होगा 120 120 degree angle पर काम करेगा चली समझ में आगया चली आगे बढ़ते हैं अब third numerical है in a given circuit assume A to B at 0 potential use ketchup's law to determine the potential at B ठीक है circuit को देख लीजे तो यह राजर के टाप का तो A जो है यहाँ पे A जो है 0 potential B is equal to 0 है तो B का potential निकालना है यहाँ पे B is equal to क्या होगा वो निकालना है दिये गए परिपत में माले जिए बिंदू A का बिभव शुनिये है के चप्स के नियम के अनुसार B बिंदू B का बिभव निकालना है ठीक है चलिए निकालते है इसको तो सबसे पहले इस इस बिंदू पे बिचार कीजिए इस पॉइंट पे यहाँ पे यहाँ पे करने जाए है 2 A करने जा रहा है ठीक है 2 A में से एक A तो इधर चला गया बाकी क्या बचा एक A बचा इधर आजाएगा ठीक है तो DC से होने वाले करेंट कितना है एक A करेंट अब हम यह दू छोड़ लेते हैं तो यहां पर यह समझ में है यह important है एक अंपेर करन्ट यहां से जाए अब यहां से यह यह बिंदू और यह बिंदू लेते हैं और हम लेंगे पत को देखिए हम लेंगे A C D B A C D B इस पत्में इस पाथ पे हम देखिएंगे कि करेंट और रेस्टेंस और वोल्टिज का मल्टिप्लिकेशन कितना होता है तो यह यहां का बिभव कितना है बोल्टिज कितना है फोर फुल्ट जीरो जीरो है और यहां का बी का हमें निकालना है तो हम लिखेंगे V A ठीक है प्लस इसकोइड करेंगे यह कितना है 1 प्लस यहां पर वोल्टिज कितना होगा DC में वोल्टिज कितना होगा बी इसकल टू क्या होता है आई आर होता है तो आई कितना है वन एमपेर हमने अभी निकाला यहां पर आर कितना है इसका डायरेक्शन क्या होगा उल्टा होगा क्यों क्योंकि करेंट इधर हमारे और इधर से जा रही है एक दूसरे का ऑपोजिट डायरेक्शन में करेंट हो रही है यह करेंट इधर जा रही है और इधर से हमारा जो निकलने वाला इस वैटरी से जो निकलने वाला करेंट ह है वह इधर जा रही है तो यहां पर माइनस यह वाद़ टू फोल्ट यहां हो जाएगा और इसके पोटेंसिल के ठीक है वीपी के तो यहां पर वी एका वैल्यू कितना यह हुआ है वी जीरो है यह जीरो है तो क्या तो वीपी इस इकल टू कितना हो गया वन प्लस टू माइनस टू हो गया तो वन हो गया वन वोल्ट ठीक है तो वी वी का वैल्यू वन वोल्ट हो गया चलिए आगे बढ़ते है अब है कोश्यन नंबर फोर अप्लाइंग केचाप्स लॉप रूल तू लूप ACBPA एंड ACBQA तो फाइंड वैल्यू अफ करेंट आइवन आइटू एंड आइट्री इन नेटवर्क ठीक है तो किर्चप के नियम के अनुसार ACBPA और ACBQA में विद्युधारा आइवन आइटू आइट्री का मान गयाद करें यह अल इंडिया में 2010 में आया था ठीक है चलिए इसको सॉल्फ करते हैं तो हम किर्चप का नियम लगाएंगे ACBPA में ACBPA में तो क्या हो जाएगा ACBPA देखे यह पॉइंट यह पॉइंट यह पॉइंट यह पॉइंट यह पॉइंट यह पॉइंट और फिर वापस यह वाले बाहरी लुपने तो क्या होता है किसी भी क्लोज्ट सर्किट में कर रेजिस्टेंस और सिग्मा भी इस इगल टो जीरो होता है मैंस विभ्यांतर का सिग्मा जीरो होता है तो सिग्मा भी इस इगल टो जीरो अब सिग्मा भी सब का निकाल लेजिए तो बारहों उम्बाले में कितना करेंट बह रहा है आई 3 तो हम लिख सकते हैं माइनस आई 12 आई 3 क्यों करेंट ऐसे बह रहा है इसको मैंने माइनस लिए हुआ है प्लस हम क्या लिखेंगे प्लस 6 कर सकते है तो प्लस 6 कहां से है यह वाला और फिर माइनस 0.5 आई 1 कहां से है यह आई 1 और इसका यहां पर यह 0.5 ठीक है इस इक्वल टू कितना हो जाएगा जीरो अच्छा से देख लीजिए सही है फिर आगे बढ़ते हैं इसको सॉल्ट कीजिए तो यह आजाएगा 5 I1 प्लस 120 I3 is equal to 60 ठीक है क्या क्या हमने 10 से मल्टिप्लाई कर दिया और माइनस से माइनस को कॉमन करके वदर बाकी जो कॉंस्टेंट है उसको भेज दिया इदर तो तो यह से मल्टिप्लाई करनेगा यह 120 हो जाएगा यह 60 हो जाएगा यह 5 हो जाएगा ठीक है ऐसे आगया 5 I1 लिख दिया 120 I3 यह यह बन गया 60 हो गया अच्छा यह इसको हम equation 1 मालेंगे ठीक है अब दुसरे वाले लूप में जाईए है एसी एसी बी क्यू ए ठीक है देखिए ए एसी यह हो गया दूसरे रंग का यह हो गया एसी बी क्यू ए इस लूप में जाईए है तो इस लूप में क्या हो रहा है हमारा तो वही करेंट ररेस्ट्रेंस देखिए तो हम लेख सकते हैं माइनस 12 आई 3 प्लस टैन्स कहां से है यह 12 आई 3 कहां से है यह रेस्ट्रेंस 12 है आई 3 इधर से भाए है यह रही है यह आई 3 यहां पे है इस बाले direction को माइनस लिए हैं और 10 देखिए यह यह ओपोजिट लगा हुआ है इसलिए इसको प्लस लिए हैं अब हो गया और यहां पर आइटू बह रहा है यहां पर कुन सा वला है यह आइटू है आइटू इन्टू वन तो यहां पर हम लिखेंगे आइटू इंटू वन दस इस इकल टू जेरो इसको सॉल्फ कीजिए और माइनस वागरा कॉमन लेके जैसे पहले सॉल्फ किया था एक्वेशिन वन को यह हो गया आपका इस इकल टू टैन यह हो गया एक्वेशिन टू ठीक है और किरचप्स के नियम के अंसर क्या लिख सकते हैं जंक्शन पर करेंट का जो जोड होता है वह एक ब्रावर होता है तो यहां पर देखिए किसी एक जंक्शन को ले लिजे जहां पर आई वान आई टू और आई त्री मिट कर रहा हो तो आप यहां पर लिख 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 सकते हैं देख लिज यहां से आया, यहां पर मिला, फिर i2 इधर मिला, तो i1 और i2 का direction यहां पर point A पर junction पर same है, और इन दोनों मिलके i3 बनाया है, तो i3 is equal to i1 plus i2, लिख सकता है, तो यह हमारा हो गया, equation 3, उसके बाद जदि हम equation 1, 2 और 3 को solve करें solve normal solving है तो हमें I1 is equal to 84 upon 37 I2 is equal to 106 upon 37 ampere और I3 is equal to 22 upon 37 ampere यह आजाएगा तो हमने I1, I2 और I3 की value हमने निकाल लिए आज का class एहीं पर sum out करते हैं और आप लोगों से निवे दन हैं अगर आप हमारे YouTube चैनल Experience Tutor को आप तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के notification को अंद कर लें इससे आप हमारे कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगे और आपको automatic notification मिलता रहेगा जब भी कोई वीडियो हम अपने चैनल पर upload करेंगे हमारे वीडियो को जाज से जाज सेर कीजी लाइक कीजी और कमेट कीजी आपका आज का दिन शुभ हो और आपको एक्जाम में काफे अच्छे माक्स है इन शुभ कामनाओं के साथ हम लोग आज की क्लास नहीं किस हम आपकरते हैं जल्दी मिलेंगे कुछ नए problems और उनके solutions के साथ तब तक के लिए हमें आ गया दिजिए हमेशा कुछ रहिए मुस्कारते रहिए healthy रहिए और दूसरों को help करते रहिए thank you very much